अपने कठोर तपके कारण देवी संग्या जगदीश्वर भगवान विश्णों का आशिरवात प्राप्त करती है। तथा संग्या के शरीर की छाया से आकार प्राप्त कर देवी छाया सूरे लोग में सूरे देव से मिलती है। उनके परस्पर मिलन से शनी देव और देवी तप्ति का जन्म होता है। वे दोनों आरंब से ही अपने पिता सूरे को अपना शत्तू समझते हैं तथा माता चाया के साथ सूरे लोग का त्याग कर देती हैं। शनी लोग के कश्ट पूर्ण वातावरन को देख चाया शनी का भी त्याग कर देती है। इस दुख से दुखी तप्ति की आँख से बहते अश्रू नदी का रूप धारन कर त्रिप्ती नदी के रूप में पृत्यवासियों का कल्यान करते हैं। देवी चाया अश्वनी संग्या में विलीन हो जाती है। अश्वन रूपी संग्या के जब से प्रसन्न सूरी देव संग्या के प्रेम मिलन को स्विकार करते हैं। इस प्रकार देवी पार्वती को महादेव से सूरी शनी के द्वेश की कथा का ज्यान होता है। उधर शनिदेव का प्रोच्साहन पाकर दैट्य गुरू शुक्राचारे ने पाताल के अंधकार में अचेत पड़ी असुर जाते को पुनह जागृत किया आसुरी शक्ति की प्रतीक स्याह शक्ति को लेकर शनिदेव वैकुंट की ओर प्रस्थान करते हैं यहीं ठैजाये शनिदेव एस समय वैकुंट में आपका प्रवेश निशेद है क्या है ये इसे भली भांती पहचानलो जैविजेः ये सिहाव बिंदू तुम्हारा भविश्य है इसे वैकुंट में प्रवेश करने से स्थागित कर तुम अपने ही भविश्य को स्थागित करोगे इसी कारण इसी कारण हमें वैकुंट में प्रवेश करने दो असंभा कदापि नहीं कि जगदीश्वर भगवान विश्णु इस समय योग निद्रा में लीन है हम जगदीश्वर शरी भगवान के इच्छा के बिना आपको वैकॉंट में प्रवेश करने की अनुमती नहीं दे सकते लौड जाए यहां से वैकॉंट के द्वार पर खड़े रहने के पस्चात तुम्हें इस बात का अभास्त हो गया होगा कि शनी देव अपना निश्चे पूर्ण किये बिना पीछे नहीं हटते इसी कारण हमें वैकॉंट में प्रवेश करने से मना करने का सहस ना करो कदापी नहीं हाँ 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 अ अ मैं और इस श्टा का स्मरण करो जे विजे जो वेकुंड के महां समयलन के अफसर पर विश्णों के अंशावतार संकादिक बाल योगियों ने तुम्हें दिया था स्मरण करो जै विजै स्मरण करो क्या शाब दिया था उन बाल योगियों ने तुम्हें स्मरण करो अहंकार पुर्ण भाषा बोलकर तुम दोनों ने हमारा अपमान किया है हम तुम्हें शाब देते हैं वैकुण्ट से तुम दोनों का पतन हो जाएगा तुम बार-बार द्वैत्यों के रूप में जन्म लोगे तथा हर यूग में जगदीश्वर भगवान श्री मिश्रिश्टू के अवतारों द्वारा मृत्यू को प्राप्त होगे तुम वैकुण्ट के द्वार से पतित होकर घट्य बनने के लिए विश्रू के अच्वतारों द्वारा शापित हो चुके हो तुम इस्याव बिंदु का परिचे ग्याद करने के जुक्ते ना तो सुनो आसुरी शक्ती के प्रतीक इस्याव बिंदु को मैं तुम दोनों के हित के लिए ही वैकुट में प्रवेश कराने का इचुक हूँ कि जब तुम दोनों धेत्य बनों तो तुम विश्णु द्वारा पीडितना हो तुमारी परमशक्ति विश्णु के समुक पराजितना हो हर मनवंतर में असुरी जाती की संक्ट शक्ति से धेत्य जाती जन्म लेती है और तुम दोनों धेत्य जाती के भविष्च के सूत्रधार हो अपनी ही जाती के उत्थान के मार्ग में अवरोध बनने की मूरकता ना करो जेविजे हमें संक्टित असुरी शक्ति के साथ वैकुंड के भीतर प्रवेश करने दो जेविजे इसमें तुम्हारा ही हित चुपा है तुम्हारा तुम हारा पुत्र शनीदेव अपने आपको कलंकित करने वाले ऐसे दुस्तास पूर्ण कारिय न करो आपको मेरे उस्त प्रतिग्या का स्मरण है न सूर्यदेव वो प्रतिग्या जो मैंने आपके सामने धारण की थी अपमानित होकर जीवित रहने से तो उचित है मृत्ति को स्विकार कर लेना जग्दीश्वर भगवान विश्टु के अमोग अस्तर के सम्मुक आज तुम दोनों का भयाना का प्रतिग्या देव मैं इस अपमान का प्रतिशोद लेकर ही रहूंगा अपमान की धदकती होई ज्वाला में जलते होई श्यानी की प्रतिग्या भी सुन लें कि समय आने पर मैं विश्टु का इतना ही घोर अपमान करूँगा जिससे विश्टु सारे संसार में कलंकित हो जाएगा आज जग्दिश्वर विश्णु से अपने अपमान का प्रतिशोद लेने का अफसर आ गया है नहीं शनी नहीं मैं तुम्हें को कृत्र करने का आफसर कदापी नहीं दूंगा आपके जग्दिश्वर विश्णु भी मुझे नहीं रोक पाएंगे को दुर्ण कार्य ना कर शनी श्री भगवान से अपने दुस्साहस पूर्ने कारे की शमा याजना कर ते वे दया निधान है जमा शील है वक्त वतसल है में तुम्हें अमेश्य चमा करेंगे हाँ कॉ एक अनला हि लोस्त हुरण मैं जिस सुद्देश्य से आया था वो पुर्ण हुआ ये मेरी भयानक विद्वन्सक प्रतिज्या का प्रारंब है मैं आपको विच्यतावनी देता हूँ सूर्य देव कि भविश्य में यदि कभी भी आपने मेरे मार्ग में आने का दुस्सा हस किया तो परिणाम आपके हित में ना होगा मुझे च्वा करें जक्दिश्वार अपने पुत्र के कुकृत्य के विरुद्ध आज न जाने क्यूं मेरा प्रहार असफल हुआ है भगवन दीनानाथ इस संसार में आपके इच्छा के बिना एक कड़ इधर से उधर नहीं होता शनी के इस दुस्साहस को कहीं आपकी प्रणा तो नहीं प्राप्त है कि संभावता इसी कारण मेरा प्रहार असफल हुआ कि मुझे छवा करें दया निधान जग दीश्वर भगवान जागे प्रभू जागे स्वामी जागे यहां कुछ विचत्र घटित हो रहा है जागे जग्दीश्वर जागे जागे जगए प्रणीश्वर जागे जगए जगए रहा है अजने इस अज dużo हमने ऐसा क्या किया महादेवी जो तुम हमैं इस प्रकार रुष्ठ होकर देख रही हो इस संसार में जग्दीश्वर श्री भगवान की लीला को समझ पाना अत्यंत कठिन है मेरी लीला हाँ स्वामी आपकी लीला जिसके खेल नितने और निराले होते हैं किन्तु उसमें सदा संसार का कल्यान और भविष्य का संकेत छुपा रहता है महादेवी इन दो नए प्राणियों में भविष्य का ऐसा कौन सा संकेत छुपाता स्वामी जो अठ्ठा हास करते यहां से भाग गए हमें कैसे क्या थो महादेवी हम तो योग निद्रा में लीन थे स्वामी मुझसे यह बात छिपी नहीं कि योग निद्रा में रहते हुए भी संसार की हर वस्तू का आपको हर पल ग्यान रहता है बताए ना स्वामी कौन थे वे दो छोटे से प्राणि जिने आपने खुच समय पूर्व अपने कानों से प्रकट किया महादेवी वे दोनों संगठित असुर शक्ती और मेरे कानों के मैल से शरीर धारन करने वाले डैत्य शक्ती के प्रतीक थे जिन्हें पाताल की संगठित असुर शक्ती के सुरूप में लाकर हमारे कानों में प्रवेश कराया गया था भविश्य में ये दोनों दैत्य भयानक दैत्य शक्ती के सुत्रधार बनेंगे मैं इस सत्त से अपरिचित नहीं स्वामी इस संसार में जो कुछ भी घटा है वो आपकी इच्छा तथा लीला की निमित ही घटा है किन्तु प्रभू ये दोनों दैत्य कौन है इनकी नाम क्या है ये भविश्य में क्या करेंगे ये भी तो बताईए महादेवी एक साथ इतनी अधिक जिग्यासा बताई ना स्वामी इनका रहस ज्याद करने को मेरा मन व्यक्र हो रहा है इन दोनों का नाम मदू तथा कैटव है महादेवी भविश्य में ये दोनों दैत्य हमसे भी अधिक शक्तिशाली सिद्ध होंगे अर्थात अर्थात का रहस्य है अभी भविश्य के गर्ग में छुपा रहने दे महादेवी वो का से घगय करता आत्सी लुपा रहस्य है हुआ हुआ हुआ… मैं कान हूँ मैं कान हूँ मधू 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 बदू बद्धू कोँ सू e बदू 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 बै मदू हूू ओ कोण हूू ओ कोण अuito जाएख्व+. काइटाब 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 मैं काइटाब मदू काइटाब काइटाब हमें क्यों शरीर प्राप्थ हुआ है दैत्य और असुर्जाती का गौरव सर्बोच शिखर तक पहुंचाने के लिए ही तुम जन्बे हो दैत्य जाती असुर्जाती सर्बोच शिखर क्या हम असुर और दैत्य जाती का गौरव सर्बोच शिखर तक पहुंचा सकेंगे इच्छा होने पर तुम कुछ भी कर सकोगे तुम भयानक शक्ती संपन्द हो महाशक्तिशाली हो इस संसार की कोई भी शक्ती तुम्हें युद्ध में परास्त नहीं कर सकती स्वयम की इच्छा होने पर ही तुम परास्त होगे अत्वा मित्यू को प्राप्त होगे स्वयम की इच्छा हाहा सुना कैट अब हम स्वयम की इच्छा से जन में हैं और हम स्वयम की इच्छा से मृत्यू को प्राप्त करेंगे हम प्रिद्यू की स्वयम की इच्छा करेंगे ही नहीं हाहा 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 और हम परास्त होगे ही नहीं हाहा हाहा ह कर दो भजर नहां कमार मुर्यार अिर्ण ऑग जब है कर ज़ से मुर्त ,... जाएँगा हएा है और आएँगा है